प्यारे बच्चों नमस्कार आज की इस वीडियो लक्षर में हम नुवेक अक्षिया के गणित की परशनावली चैदस्मनों दो के परशनों को हल करने के लिए आवस्चेक कुछ एक बेसिक कंसेप्ट और चैदस्मनों दो परशनावली से पहले दिये गए उधारणों को समझ देंगे तो सबसे पहले आईए समझते हैं कि त्रियक रेखा क्या होती है जिसको इंग्लिस में ट्रांसवर्शल बोलते हैं कि त्रियक रेखा क्या होती है इसके लिए मैं एक चीट त्रवना लेता हूँ कि जैसे ये हमारे पास मान लेजिए दो रेखाएं हैं जिनने मैं रेखा M और N का नाम दे देता हूँ तो देखिए एक ऐसी रेखा एक ऐसी रेखा जो दो या दो से अधिक रेखाओं को अलग अलग बिंदों पर परतिछेद करती है एक बार फिर से कि एक ऐसी रेखा जो दो या दो से अधिक भी हो सकती है आपर दो से अधिक रेखाओं को अलग अलग बिंदों पर परतिछेद करे ऐसी रेखा त्रियक रेखा कहलाती है तो यहाँ पर यह जो रेखा L है यह त्रियक रेखा है मैं दो सेति क्यों का एक रीक और भी ड्रह कर सकता है यहां बर मैं तो इस तरह से आप समझ गये ऊगे हैं के ते रह प्राइं Woran मैं यदि में लिए चित्र को देखें तो यहां पर देखिए हमें 8 कोंम नज़राएंगे कोंम नमबर 1 12 तीन, च्यार, इसी तरह से निच्छे, पांच, छे, साथ, और कौन नमबर आठ, तो यहाँ पर हमारे पास आठ कौन है, इन में से देखिए, कि कौन एक, दो, साथ और आठ, यह बाहर की तरफ है, बाहर की तरफ यह कौन है, तो इनने व्य यह कौन है, या exterior angle बोलते हैं तो यहाँ पर बाई ये कौन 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 से हैं कौन एक कौन दो कौन साथ और कौन आठ ये बाई ये कौन है और जो अंदर की तरफ जो कौन है उन्हें अंता कौन ये interior angle बोलते हैं तो अंता कौन ये अंदर वाले कौन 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 से हैं कौन 3, कौन 4, कौन 5 और कौन 6 तो ये तो बिल्कुल इसके नाम से सबस्ट है कि जो बाहर की तरफ आगे वो भाई ये कौन है और अंदर की तरफ जो आगे वो अंता कौन है तो इस सित्र में 4 भाई ये कौन है और 4 अंता तो यहां पर जब एक त्रियक रेखा दो रेखाओं को पड़ती सेद करती है तो कुछ एक कौनों के युगम बनते हैं युगम का मतलब जोड़ा होता है पेर तो देखिए कौन-कौन से पेर कौन-कौन से युगम बनते हैं कि जैसे यहां पर कौन एक और कौन पांच यह संग संगत कौन है संगत कौन जिसको इंगलिश में कोर्षपॉंड या अंगल बॉलते हैं तो जैसे कौन एक का संगत कौन पांच है तो कौन एक और कौन पांच होगे इसी तरह से कौन दो का संगत छे कौन दो और कौन छे कौन तीन का संगत कौन साथ है और कौन च्यार का संगत है कौन आठ तो संगत कौन के तो बिलकुल असानसी निशानी होती है कि जिसे ये एक जैसी दो स्थिति है इस चित्र में तो जो पोजिशन कौन एक की उपर में उपर वाले जगह पर हो ऐसी ही स्थिति किस की है पांच की है तो एक और पांच है शंगत कौन है इसी तरह से दो और छे तीन और शाथ च्यार और आठ ये संगत कौणों के यूगम है अब देखिए और कौण यूगम कौण कौण से हैं यह एक आंतर अंतर कौण में क्या होता है कि जैसे एक यूगम बैजानना तो बिल्कुल आसान है कि जैसे इस तरह से एक Z टाइप की आकरती बनेगी क्या बनेगा जसे एंगलिस में हम Z लिखते हैं इस Z टाइप में आकरती बनती है तो यहाँ पर इस जैड में जो एंगल बनेगा जैसे 4 और 6 तो यह एक आंतर अंत है कोण है देखे एक आंतर अंतर अन्दर की तरप हो और एक अंतर हो अल्टरनेट हो तो एक जड़ तो ऐसे बनगे दूसरा जड़ ज़ा उल्टा बने आयसे चाहे जेड सिध्धा बने चाहे उल्टा बने उसमें जो कोणों का जोड़ा होगा वो एक अंत्र अंत्य कोणों का जोड़ा होगा तीन और पान जहें और अब एकांतर बाई एकोनों को समझने के लिए भर फिर से एकांतर अंतर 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 अंत अंतर अंतर अंतरTime आंतर費 इसी त्रियक रेखा में बाहर की तरफ अपोजिट है, यानि जैसे कौन एक और कौन साथ है, ठीक उसी तरह से इस त्रियक रेखा के बाहर की तरफ और अपोजिट है, कौन दो और कौन आठ है, तो जो आपने जैड बनाया है, इसी के इर्दगिर्द आपको अंता कौन मिलेंगे, और इसी के बाहर की तरफ जो है, एक अंतर बाई ये कौन मिलेंगे, Z से अगर आपको पैचानना हो तो जैसे सिद्धा Z बनाईये बाहर की तरफ 1 और 7 औल्टा Z बनाईए बाहर की तरफ 2 और 8 तो इस तरह से हम एक अंतर अन्तर अंतर बाई अकोनों की पैचानन साने से कर सकते हैं उसके बाद आता कि तिरियेक रेखा के एक यूर बने अन्ताय कौन, तिरियेक रेखा के एक यूर, यानि एक यूर तो च्यार और पांच हो गया, दूसरा पेर तीन और छे हो गया, तो तिरियेक रेखा के एक यूर बने अन्ताय कौन, कौन च्यार और कौन पांच, दूसरी तरफ अंत्य कौन तरी एक रेखा की और कौन तीन और कौन साथ हो गई तो इस तरह से जब एक तरी एक रेखा दो रेखाओं को अलग लग बिंदों पर प्रतिशेद करती है तो हमें संगत कौनों के च्यार यूगम मिलते हैं एक अंत्र अंत्य कौनों के दो यूगम एक अंत्र भाई ये कौनों के भी दो यूगम और तरी एक रेखा के एक यूर बने अंत्य कौनों के दो यूगम हमें फ्राप्त होते हैं तो इस सित्र को एक बार आप ड्रा करें और ये सारे कोणों के जोड़े जो हैं ये पेर्श हैं ये आप बना करके देखें अब यहाँ एक बात और बताना चाहता हूँ कि तरियक रेखा कि एक ही और बने जो कोण है उन कोणों को हम कुछ और नाम भी देखते हैं जो है कर्मागत अन्ते कोण कर्मागत अन्ते कोण जिसको इंग्लिश में बोलते हैं या इसको संबंदित कौन या अलाइड एंग्ल्स भी बोलते हैं तो देखिए कि तरियक रेखा कि एक यार बने कोणों के दो नाम और है जिनको आप अच्छी तरह से याद रखें कर्मागत अन्ते कोण और संबंदित कोण कंजीकुटिव इंटीरियर अंगल और लाइड अंगल्स अब आगे हैं समानतर रेखाएं और तरियक रेखाएं करने कारती है कि जब एक तरियक रेखा दो समानतर रेखाओं को अलग लग बिंदों पर प्रतिशेद करती हैं उस चीज़ का हमें अध्यन करना भी और इस चैप्टर में आगे जितने भी किस्ट्रंस हैं लग बग चैप्ट दो परशनावली में वह इसी कंसेप्ट पर बेश्ट है इसलिए इसको ध्यान से समझें कि यदि एक तरियक रेखा दो समानतर रेखाओं को परतिशेद करती है तो क्या होगा तो वही पहले वाड़ा टोपिक की तरह से हमें आठ कौन मनें कौन एक कौन दो तीन च्यार पांच छे साथ और आठ अब देखिए अगर हम समानतर रेखाओं के केस में अगर संगत कौनों को मापके देखें तो क्या होगा देखिए यहां पर संगत कौन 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 से हैं संगत कौन योगम कौन एक और कौन पांच यह दोनों संगत कौन है तो देखिए इसको मापके देखते हैं कि कौन पांच को अगर आप मापके देखें तो यह आपको यहां से आप नजर आघा कितने डिगरी का है, 60 डिगरी का कौन है, इसी तरह से, यह 60 का निशानी है, और यहां से, अगर कौन एक भी हम आपके देखें, तो यह भी 60 डिगरी है, तो यहां से हम आपके वेरिफाई कर सकते हैं, कि कौन एक और कौन पांच, आपस में ब्राबर हैं, इसी तरह से कौन 2 और कौन 6 कौन 2 जो है वो यहां से देखी 120 डिग्री का है और कौन 6 भी 120 डिग्री का है जब भी एक ट्र strict करेका का दो समांतर रेका को पड़ती तरह करती है तो उस केस में संगत-खौणों के यूगम हमेशा ही Best आप संग्रापर होते हैं कि चंगत़ कोन हमें सहीं आप संग्रापर होते हैं एक पहंच के बरापर मिलेगा दो Lawrence के के बराबर मिलेगा इसी तरह से आब चंद दे या डी की हेल्प से माप करके देख सकते हैं कौन तीन जो हो कौन साथ के बराबर मिलेगा कौन च्यार्ज हो कौन आठ के बराबर मिलेगा तो अब यह यूनिवर्सल टूथ है इसलिए एक संगत कोण अभिगर्द को हम प्रिभासित करते हैं कि यदी एक त्रियक रेखा यदि यदी एक त्रियक रेखा दो समांतर रेखाओं को परतिचेत करे तो शंगत कोणों का परतेएक युगम बराबर होता है अब संगत कौन अभिगरित का विलोम भी सकते है विलोम का मतलब इस बात का उल्टा कि यदि संगत कौन बराबर है पहले हमने क्या का था कि यदि ये दो रेखाएं समांतर है और त्रियक रेखा इसको कट करती है तो यदि ये रेखाएं समांतर है तो संगत कौन बराबर होगे हैं अब हम विलोम में इसको उल्टा कहेंगे कि यदि संगत कौन बराबर है तो रेखाएं क्या होगी समांतर होगी यदि एक तरी एक रेखा दो रेखाओं को इस परकार परती सेध करें कि संगत कौनों का युगम बराबर है एक तरीएक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिसेद करती है तो संगत कोण बराबर होंगे और यदि एक तरीएक रेखा दो रेखाओं को यह आप देखी पहले बने समांतर नहीं का है दो रेखाओं को प्रतिसेद इस पत्रह से करती है कि संगत कोण बराबर हो तो यह दोन तर साथ कोण रिभीत देखे करंग करने इस दूँंद कर करती है उस केस उस केस में, आंतर कोण को यूगम भी यांतर इकानतर कोण का यूगम भी यहासी में बराबर होगा, कि इससे भी तरहें, इस चींदम करेंगे एक अंतर अंतर कोनों का प्रते क्यूं ब्राबर होगा कि यहां च्यार्ज 6 के ब्राबर होगा आप माप करके भी वेरिफाई कर सकते हैं मैं इसे आगे प्रूब भी करेंगे कौन 3 कौन 5 के ब्राबर होगा एक अंतर बाई ये कौनों का भी प्रते क्यूं ब्राबर होगा कौन 1 कौन 7 के ब्राबर होगा कौन 2 कौन 8 के ब्राबर होगा इसके अलावा तिरिये करेखा कि एक ही और बने कौनों का योग हमें सही 180 डिग्री होगा तिरिये करेखा कि एक ही और बने कौनों का योग जैसे कौन 4 पलस कौन 5 तिरिये करेखा कि एक ही और बने अनता कौन का योग हमेंसा कितना होगा 180 डिग्री होगा कौन 3 पलुस कौन 6 ये भी कितना होगा 180 डिग्री होगा तो देखिए जैसे मैंने भी आपको बताया है कि ये चीज संगत कौन वाली तो ये एक अभिगरित की रूप में यूज़ करेंगे इसके प्रूफ कि आप सकता नहीं है कि जब रेखाएं समांतर है तो संगत कौन वराबर होगे ये ति संगत कौन वराबर है तो रेखाएं समांतर होगे इसके अलावा जब एक त्रियक रेखा दो समांतर रेखाओं का प्रतिशेद करते हैं तो एक अंतर अंतर अकोनों का प्रतेक यूग वराबर होता है एक आंतरबाई ये कोणों का प्रतेक यूगम ब्राबर होता है और त्रियक रेखा के एक यूऔर बने कोणों का योग 180 डिगरी होता है ये बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे योग कि परस्नावलिच है दसम्रदों के उधारन और परस्नों को हल करते टाइम तो आगे देखिए हमारे पास छोटी-छोटी 5 परमे हैं जिनको हम बड़ी आसानी से शिद्ध कर सकते हैं परमे 6.2 है यदि एक तरियक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रति शिद्ध करें तो एक आंतर अंतर अकोणों का प्रतेक यूगम ब्राबर होता है तो यहाँ पर देखिए कि ये दो समांतर रेखाओं हमने ड्रा कर दी है और ये एक तरियक रेखाओं को प्रति शिद्ध करें तो अंतर अकोणों का प्रतेक यूगम ब्राबर होता है यानि ये कोण इस कोण के ब्राबर सिद्ध करना है और ये बड़ा कोण इस कोण के ब्राबर सिद्ध करना है तो अब देखिए एक कोण हम यहां पर ड्रा कर लेते हैं इसे में कोण एक का नाम देता हूं इसे दो इसे तीन इसे चार इसे पांच का नाम देता हूं तो यहां पर हमें दिया क्या है दिया यह है कि रेखा M जो है वो N के समांतर है L एक तिरियक रेखा है तो और सिध क्या करना है आपको को यह-को सुर्ण दो ब्राबर और कौन पांच और कौन तीन ब्राबर पूं च्यार हैं पर एक अंतर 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 कौन का परतेक युगम ब्राबर होता है तो यह समांतर अंत्य कौन में 2 और 5 आगे 3 और 4 आगे अब इसका प्रूफ देखिए उपत्ति अब देखिए क्योंकि M और N समांतर है इसलिए कौन 1 और कौन 5 ब्राबर होंगे क्योंकि संगत कौन है क्योंकि M समांतर है इसलिए कौन 1 ब्राबर कौन 5 इसे में समय करण 1 का नाम देता हूं इसका कारण भी देऊंगा क्योंकि संगत कौन अभिगरित भी लिख सकते हैं दूसरा कौन 1 ब्राबर कौन 2 कौन 1 दू के ब्राबर क्यों होंगे क्योंकि सिर्षा भी मुख कौन है क्योंकि क्योंकि कि सिर्षा भी मुख कौन सिर्षावे मुकोंड भी आपस में क्या होते हैं बराबर होते हैं अब यहां से इन दोनों समय करणों के देखिए कि left and side equal है जब किनी भी दो समय करणों कि left and side equal हो तो right and side हम equal रख सकते हैं या फिर इसमें अगर हम जमेट्री की बात करें तो जब दो अलग अलग जीजें एक वस्तों के बराबर हो तो वह जीजें आपस में भी क्या होती हैं बराबर होती है तो यहां से हम कह सकते हैं एक वह दो से कौन दो बराबर कौन पांच और इसी तरह कौन 3 वर कौन 3 बराबर कौन 4 तो हैंस प्रोट वैसे तो इसी तरह लिखने से काम चल जाता है बाकी कि इसको अगर आप पूरा सिद्ध करना चाओ तो भी कर सकते हो कि यहां पर आप यह कौन और लेलो कौन 6 का नाम देदो कौन 6 बराबर कौन 4 और कौन 6 बराबर कौन 3 तो इसी तरह से 3 और 4 आपसें बराबर हो जाएंगे तेकिन इतना काफी है अब परमे 6.3 यदि एक तरियक रेखा दो रेखाओं को इस परकार परतिशेद करें कि एक अंतर अंतर कौनों का परतियक यूगम बराबर है तो दोनों रेखाओं परस पर समांतर होती है तो यह देखिए 6.2 परमे का उल्टा है कि पिछली परमे में हमें क्या दिया हुआ था कि यह दोनों रेखाओं समांतर दीवी थी और एक अंतर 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 कौन बराबर सिद करने थी इस बार इस ने कह दिया कि एक अंतर अंतर कौन तो बराबर है अब यह सिद किजिए कि यह रेखाओं क्या होगी समांतर होगी तो चलो सिद्ध कर देते हैं यहाँ पर हमें दिया क्या है दिया है जैसे यह कौन एक यह कौन दो यह से कौन तीन का नाम दे लेता हूं कि यहाँ पर हमें कौन एक बराबर कौन दो दिया है और सिद्ध क्या करना है शिद्ध करना है कि M जह वो रेखा M रेखा N के समांतर है L तिरी एक रेखा D भी है L एक तिरी एक रेखा है अब देखिए इसकी उपत्ती बिल्कुल दो लाइनों में अशान से है कि कौन एक बराबर कौन दो यह तो दिया है हमें और कौन एक बराबर कौन तीन क्योंकि एक अंतर रंता है कौन एक अंतर है सोरी एक बराबर तीन क्योंकि सिर्षा भी मुख कौन अब एक बर दो से हमें क्या पता लग रहा है कि कौन दो बराबर कौन तीन है एक में दो से कौन दो बराबर कौन तीन हो गया तो इसका मतलब संगत कौन बराबर होगे संगत कौन बराबर होगे तो रेखा एम जव अंके समांतर होगे इसलिए एम जव अंके समांतर है क्योंकि संगत कौन बराबर होगे तो इसका मतलब ये दोनों में बराबर होगे संगत कौन बराबर होगे तो रेखाएं भी समांतर होगे अब आगे परमे 6.14 कि यदि एक तरियक रेखा दो समांतर रेखाओं को पड़ती छेद करे तो तरियक रेखा कि एक ही ओर बढ़ने अंतर कौन का पड़ते एक यूग आगे परमे 6.14 यदि एक तरियक रेखा दो समांतर रेखाओं को पड़ती छेद करे तो तरियक रेखा कि एक यूऔर के अंतर कौनों का पड़ते एक यूगम समपूरक होता है देखी इसमें आपको क्या सिद करना है कि जसे आपको ये दो रेखाओं M और N समांतर दीवी है L एक तरियक रेखा है तो इसके एक यूऔर बने अंतर कौनों का यूग समपूरक का मतलब 180 डिगरी होता है कोई कौनों का यूगम समपूरक होता है कब होता है जब उन दोनों कौनों का यूग 180 डिगरी हो तो तो यह कहते हैं कि यह दोनों कौन समपूरक कौन होते है तो देखिए यहां पर एक कॉन हम बना लेते हैं इसको नाम एक दे देते हैं इसको दो दे दे देते हैं तो हम इसे दिये करना है कि कॉन 2 प्लस कॉन 3 जाओ 180 डिगरी होता है इसी तरह से कॉन 4 प्लस कॉन 5 भी 180 डिगरी होता है तो यहां पर दिया है क्या दिया है आपको कि M N किसम अंतर है तथा यह लेक तिरियक रेखा है और शिद्ध क्या करना आपको सिद्ध करना कि कौन 2 प्लस कौन 3 बराबर 180 कौन 4 प्लस कौन 5 बराबर भी 180 डिगरी होता है अब इसकी उपत्ती बिल्कुल असान है देखिए कैसे कि कौन 1 प्लस कौन 2 कि निकर राशी हो गाँ कि तो थे यह इसके उपर ए खडी लाइन् यह रेखा और इसके उपर एक खडी लाइन्यथेज़ में देखा कि रह रेखिक यूगम का वह रोटल हमेश हैं क्या होता है 1802 होता है और क्यों कौन एक ब्राबर कौन तीन होगा क्यों क्योंकि संगत कौन है कारण देना जरूरी होता है इनका और ये इसका कारण विताओ को कि मैं रहाखे के यूग कमाईगे अब इसे समीकर्ण एक का नाम देता हूं और इसे समीकर्ण दो का नाम देता हूं तो एक प्लस दो ब्राबर एक सो से डिग्री है एक तीन के ब्राबर है तो एक के जग तीन रख सकते हैं एक होएं दो से कौन तीन प्लस कौन दो ब्राबर एक सो असे डिग्री ये तो सिद्ध करना था कि कौन दो प्लस कौन तीन ब्राबर एक सो असे डिग्री इसलिए कौन 2 व कौन 3 संपूरक कौन इसी तरह कौन 4 प्लस कौन 5 ब्रावर एक ससी डिएरी अर्थात कौन 4 व कौन 5 भी संपूरक कौन कि परमेज है दस्मेलों 5 यदि 1-3 रेखा दो रेखा को इस प्रकार प्रतिशेद करें कि तिरीक रेखा कि एक योर के अंता कोनों का एक यूगम संपूरक है तो दोनों रेखाएं प्रशपर समानतर होती हैं तो यहां पर देखिए कि यह कोई भी दो रेखाएं दे रखी हैं जिने हम M और N का नाम दे देते हैं यह एक तरीयक रेखा है जिसे मैं L का नाम दे देता हूं अब हमें यह दिया है कि तरीयक रेखा के एक यह और के अंतरे कौन का एक युगम संपूरक है तो मान लेते हैं कि इन दोनों का टोटल जवाब वो कितना है 180 डिग्री है देखिए कौन एक दो तीन यह नाम देता हूं अपने मर्जी से कोई नाम दे सकते हैं अब एक दो तीन ऐसे नाम देता हूं तो यहां पर देखिए कि हमें दिया क्या है कि कौन दो प्लस कौन तीन ब्राबर 180 डिग्री है और हम इसी दिये करना है कि कौन M और N जो मांतर रेखा हैं है तो कौन 2 प्लस कौन 3 180 डिग्री है यह तो क्या है आपको दिया है और कौन एक प्लस कौन दो या कौन दो प्लस कौन एक यह भी कितना आता है 180 डिगरी क्यों क्यों कि यह रहा कि क्यों गम है आप देखिए कि जब राइट है डी कूल है तो लेट है या तो क्वोन दो प्लस कौन तीद रावर कौन दो प्लस कौन एक तो यहां से तो कौन तीन ब्राबर कौन एक हो जाएंगे तो इसका मतलब संगत कौन बराबर होगे संगत कौन बराबर होगे तो M N के समांतर हो जाएंगे M समांतर है N के क्योंकि संगत कोन Emigrette का parade लोग कि बाकी यह था लेखी लोगे कि दिया क्या है सिद्ध क्या करना है वगरा यह चीज़ आप लिखेंड़ेना वाकी इसका प्रूफ है अब पर मेंच्या दसम्लों छाय लास्ट पर में है कि वे रेखा है जो एक रेखा की समांतर हो परस्पर मांतर होती है कि जैसे ये एक रेखा है कि अब जैसे एक रेखा ये है एम एन इसको नाम पी दे देता हूं तो यहां पर एम समांतर है एन के और एम समांतर है पी के ये सिद्ध दिया है और सिद्ध आपने क्या करना है सिद्ध करना है कि एन और पी भी आपस में क्या होगी समांतर होगी ये दो रेखाएं एक रेखा के समांतर है तो यह आपस में भी समांतर होगी ये चीज़ आपने सिद्ध करने हैं का लगा है तो यह सिद्ध करने के लिए हम क्या करें एक तिरीए त्रीएक रेखा एल ड्रा करते हैं एल ड्रा करने के बात मैं यहाँ पर कॉन एक खौन दो और तीन बनाऊंगा तो मैं यहाँ पर कहूंगा कि कॉन क्योंकि M smтр है n की M smtr है n के इसलिए कौन 1 बराबर कौन 2 होगा क्योंकि संगत कौन है और क्योंकि M smtr है P के M smtr है P के इसका मतलब कौन एक कौन तीन के बराबर भी होगा कारण सेम रहेगा संगत कौन अब इससे समय करने एक का नाम देदें से दो का नाम देदें कि जब लेप्ट एंड साइड इकोल राइट एंड साइड इकोल रख सकते हैं तो इसका मतलब कौन दो बराबर कौन तीन हो गया अब संगत कौ अभिगřित हम तरसके बाबर है कि इसका मतलब एंड जो है समांतर है sti कलियर क्यूंकि संगत कोण अभिगरित का विलोम यह कहता है कि अगर संगत कॉण आपस में बराबर है तल यह दोनों रेखाएं भी क्या होगी समांतर होगा है कि कि संगत कौन अभी घरीत का विलोंगे